Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
IT engineer ये दो कपल, इन्होंने एक ऐसे मर्डर केस को अंजाम दिया कि जिसे सॉल्व कर पाना नामुमकिन था, क्योंकि इस केस में ना कोई कंप्लेंट हुई थी, ना कोई इंफॉर्मेशन थी, कुछ भी नहीं था, कोई एफआईआर ही नहीं हुआ था इस केस में कि इन्होंने मर्डर कर दिया था। फिर भी तमिलनाडु पुलिस ने इसको सॉल्व कर लिया है और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है और इसी स्टोरी के बारे में हम इस वीडियो में पूरी बात करेंगे। ये मर्डर मिस्ट्री का खुलासा कैसे तमिलनाडु पुलिस ने किया, ये पूरा मामला उड़ीसा का है। नमस्कार, मेरा नाम है प्रिवेश पांडे और आप देख रहे हो Crime Tak. <clears throat> कुछ दिन पहले यानी दो तारीख को तमिलनाडु के सेलम में एक ब्रिज के नीचे एक बैग मिलता है। वहाँ के आसपास के लोग ब्रिज के नीचे जाते हैं, लोकल जो वहाँ के कपड़े धोने और पानी यूज़ करने के लिए, जो अपने गाय बछड़े हैं उनके लिए, तो उन्हें एक बैग मिलता है। उस सूटकेस में एक डेड बॉडी होती है। वो डेड बॉडी देखने के बाद आसपास के जो भी लोग थे वो सब हैरान हो जाते हैं कि ये डेड बॉडी कहाँ से आ गई। तुरंत पुलिस को फ़ोन किया जाता है। पुलिस मौके पर पहुँचती है और डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। पोस्टमार्टम के लिए तो डेड बॉडी चली जाती है, लेकिन पुलिस का इन्वेस्टिगेशन यहाँ से शुरू होता है। पुलिस फिर उस एरिया में जांच पड़ताल करती है कि कोई कंप्लेंट है किसी के गायब होने की, किसी के किडनैप की, कुछ भी। तो आसपास में ऐसी कोई कंप्लेंट नहीं है कि एक लड़की किडनैप हुई, क्योंकि बॉडी से पता चल जाता है कि वो एक लड़की की डेड बॉडी है। उसके शरीर पे जलने के निशान थे और ये साफ जाहिर हो रहा था कि उसकी हत्या हुई है, जिस तरह से उस डेड बॉडी को रखा गया था। फिर पुलिस वेट करती है, दो दिन बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट आता है। तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पता चलता है कि ये लड़की नाबालिग है, कम उम्र की है और इसके सर में चोट लगी है, उसे मारा गया है, पीटा गया है, जिसकी वजह से उसकी हत्या हुई है और उसकी मृत्यु हो गई। फिर पुलिस इन्वेस्टिगेशन आगे करे तो करे कैसे, कुछ भी नहीं था, ना कोई टैग, ना कोई कपड़े के ऊपर कोई निशान, ना बैग से कोई सबूत निकले, मतलब कोई कोई ऐसा एविडेंस या क्लू था ही नहीं उस बैग के आसपास कि पुलिस उसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन निकाले। तो पुलिस पहला स्टेप करती है, जिस कंपनी का वो सूटकेस बैग होता है उसके बारे में सर्च करती है, आसपास अभी किसी ने खरीदा हो, उस एरिया में खरीदा हो। मोबाइल नेटवर्क्स देखती है तो कम से कम ढाई सौ तीन सौ लोगों के मोबाइल नेटवर्क्स आते हैं। बहुत मतलब वो ऐसा भीड़ भाड़ वाला भी जगह था, ऐसा नहीं था कि वो बहुत सुनसान जगह था। तो पुलिस को कोई क्लू ही नहीं मिलता है। ऐसा मानो कि ये ये मर्डर किसने किया, ये डेड बॉडी किसकी है, कभी पता ही नहीं चलेगा। और कोई भी कंप्लेंट नहीं थी। इन्होंने तमिलनाडु से लेके कई कई राज्यों में इन्होंने क्लू भेजा कि ऐसी ऐसी डेड बॉडी मिली है, कोई गुमशुदगी की रिपोर्ट किसी राज्य में आई है क्या, किसी पुलिस स्टेशन में आई है क्या तमिलनाडु के, पर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं, कोई भी ऐसी लड़की की खबर नहीं होती कि जो गायब है या उसके बारे में कुछ पता नहीं। लेकिन एक क्लू जो इस पूरे केस को सॉल्व करने में मेन पहेली बनेगा, तमिलनाडु की जो सीलम पुलिस है, सलेम पुलिस, ये इन्हें ब्रिज ब्रिज का नाम था वैकंतुम्ब, तमिलनाडु में ये जगह है सीलम, सलेम में, और वहाँ ये ब्रिज के नीचे जो डेड बॉडी मिली थी वहाँ की पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है तो एक क्लू मिल जाता है। क्लू क्या, जब भी जब इन्हें कुछ नहीं एविडेंस नहीं मिलता तो ये जो हाईवे रोड होता है, हाईवे पे ये देखना शुरू कर देते कि कितनी गाड़ियाँ उस रास्ते पे चली हैं उस दिन और आसपास में दो दिन, और कितनी रिपीटेशन हुई है गाड़ियों की। तो इन्होंने बहुत सारी गाड़ियाँ नोटिस की जो रेगुलर जा रही थी आ रही थी, तो इन्होंने कुछ दस पंद्रह गाड़ियों को निकाला। उसमें से चार पांच गाड़ियों की इन्होंने टाइमिंग देखी कि इतने से इतने पीरियड पे ये टाइमिंग इन गाड़ियों की जो है वो कम है, मतलब एक घंटे में ही वापस आ गई ऑफ उस हाईवे से रिटर्न आ गई। तो इन्होंने सीसीटीवी फुटेज निकाले हाईवेज़ के, इन्हें एक गाड़ी दिखी और उस गाड़ी को एक घंटे बाद ही वो वापस हाईवे से रिटर्न आ जाती है और वो हाईवे पे खड़ी रहती है। उसका एक फुटेज आता है जिसमें उसकी पार्किंग लाइट जल रही होती है। ऐसा लगता है कि रुक के उस गाड़ी में बहुत देर तक कोई बातचीत हुई हो। गाड़ी के अंदर कौन था ये अभी तक पुलिस वालों को नहीं पता। गाड़ी का नंबर दिख जाता है एक सीसीटीवी फुटेज में सेम कार की। उसके कार के जो मालिक है उससे पूछताछ के लिए पुलिस उसका नंबर निकालकर उससे फ़ोन करती है। उस आदमी का नाम था अविनाश साहू, जिसे फ़ोन किया जाता है। अविनाश साहू से जब फ़ोन करके पुलिस पूछती है कि आप उस दिन क्यों आए थे, तो अविनाश साहू बताता है कि मैं Bengaluru का रहने वाला हूँ, मैं यहाँ यहाँ फलाना किसी काम से आया था और मैं जा रहा था, बीच में मैं रुक के एक बात करने लगा था कॉल पे, तो मैं ड्राइव करते टाइम फ़ोन पर बात नहीं करता। पर पुलिस को कहीं ना कहीं इसकी बात में दाल में कुछ काला लगा कि ये सच नहीं बोल रहा आदमी, कुछ ना कुछ छुपा रहा है। तो पुलिस इसे फॉलो करने लगती है, इसके ऊपर नज़र रखने लगती है। तभी अविनाश साहू एक बड़ी गलती कर देता है। वो बड़ी गलती क्या, कुछ समय बाद वो अपना नंबर स्विच ऑफ कर देता है। स्विच ऑफ करने के बाद वो फिर एक नंबर को वापस से कुछ दिन बाद स्विच ऑन करता है। स्विच ऑन करने के बाद जो पहला कॉल करता है वो एक एडवोकेट को करता है, एक वकील को। और वकील को करने के बाद कहता है कि मैं आपको पाँच लाख रुपए दूंगा और ये वो पाँच लाख रुपए के बदले अगर मेरे ऊपर कोई केस होता है तो आपको मुझे बचाना है, और उसे अपनी कहानी बता देता है। ये अविनाश साहू वही था जिसने इस लड़की की हत्या की है, जिसकी डेड बॉडी मिली थी। अब यहाँ से पुलिस को शक तो हो गया था कि ये कुछ छुपा रहा है, लेकिन जैसे ही पुलिस कॉल रिकॉर्डिंग देखती है कि पहला ही कॉल, मतलब सॉरी कॉल रिकॉर्डिंग नहीं, जो पहला कॉल डिटेल्स देखती है कि वो एक वकील को किया है, जब पुलिस पूछताछ करती है, इन्वेस्टिगेट करती है, पता चलता है कि इसने पाँच लाख रुपए एडवोकेट को भेजे और एडवोकेट को इसने अपनी कहानी बता रखा है कि इसने ऐसे ऐसे एक हत्या की है और हत्या के बाद उन्होंने बॉडी लाके डंप कर दी तमिलनाडु में। लेकिन ये हत्या करता क्यों है अविनाश साहू? एक आईटी इंजीनियर, अच्छा खासा पैसा कमाने वाला, अच्छी लाइफ जीने वाला, आखिरकार इस ये लड़की कौन थी, इसकी क्या लगती थी, इसकी हत्या कर क्यों दी इसने? तो इसमें सबसे जो चौंकाने वाला सवाल है कि कंप्लेंट किसने क्यों नहीं की इस लड़की की मर्डर के बाद। तो बात ऐसी है, जो ये लड़की है आ, उसका कोई आगे पीछे कोई नहीं था। मतलब आप समझ लीजिए ये नाबालिग लड़की जो सौम्या है उसके आगे पीछे कोई नहीं था, वो अनाथ थी। और जो अविनाश साहू है उसके पिता एक अनाथ आश्रम चलाते थे। राजस्थान से ये लड़की बिलोंग करती थी। इस लड़की को ये अपने घर बेंगलोर लेके आते घर का साफ सफाई और काम करने के लिए। अविनाश की पत्नी अश्विनी पाटिल। तो ये जो हत्या की तारीख है वो है 27 सितंबर। उस दिन होता क्या है कि ये घर का काम करती रहती है और ये जो इनकी पत्नी है अविनाश साहू की, अश्विनी पाटिल, ये कहती है कि जा गर्म पानी साहब को दे दे। ये गर्म पानी लेके जाती है साहब को देने, लेकिन इससे गलती से पहले ये गिर जाता है गर्म पानी और वो गर्म पानी अविनाश साहू के शरीर पे गिर जाता है। अविनाश साहू इसे बहुत मारता है, इस लड़की को। ये लड़की नाबालिग है, 16 साल इसकी उम्र है, उसको बहुत मारता है, बहुत पीटता है। इसमें हाथ बटाती है उसकी पत्नी भी, अश्विनी पाटिल भी, ये भी उसे बहुत मारती है। दोनों ही उसे बहुत तरह पीटते, बुरी तरह पीटते। इसी बीच अश्विनी पाटिल उसको जो बेलन होता है उससे उसके सर पे दो चार बार वार कर देती है, जिसके बाद वो ज़मीन पर गिर के बेहोश हो जाती है और कुछ देर बाद पता चलता है कि उसकी जान चली गई है। अब ये दोनों कपल अपनी गलती को छुपाने के लिए, और इन्हें एक, एक कॉन्फिडेंस था कि इस लड़की के कोई आगे पीछे पूछने वाला तो नहीं, ये लड़की अनाथ है, कोई कंप्लेंट करेगा नहीं, तो कहीं दूर हम इसकी बॉडी को डंप कराते हैं। फिर ये गाड़ी बेंगलोर से उठाते हैं और ये तमिलनाडु चले जाते हैं, सलेम। तमिलनाडु में सलेम जाके ये एक ब्रिज के नीचे वैकंतुम जो ब्रिज है उसके नीचे जाके ये उस बॉडी को डंप कर देते हैं सूटकेस में रख के। और फिर इसी तरह <clears throat> उसका पता नहीं चलता। अब इनका खुद का एक बच्चा है 10 साल का, और इन्हें ऐसा लगता था कि जो जिन्हों जिस लड़की को इन्होंने अपनी नौकरानी बना के लाया, ये उस बच्चे का ख्याल नहीं रखते और ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा गुस्से में रहते हैं। और अब तो ये दोनों को जेल हो गई है, इन्वेस्टिगेशन में दोनों ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है। दोनों के खिलाफ अच्छा एविडेंस भी है पुलिस के पास, और आने वाले टाइम में आ, पुलिस ने भी इसमें स्पीड ट्रायल की मांग रखी है और सज़ा भी जल्दी मिल सकती है, क्योंकि पुलिस के पास एक वेल अच्छा सबूत है। लेकिन सवाल वही है, अगर ऐसे ही देखें घरेलू हिंसा बहुत सारे नौकरों के साथ सबके साथ होते हैं आसपास में, लेकिन कोई कंप्लेंट करने वाला नहीं। अनाथ बच्चों के साथ कोई क्राइम हो जाता है, कोई कंप्लेंट करने वाला नहीं। लेकिन इसमें तमिलनाडु पुलिस की दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि उन्होंने इस केस को बड़ा सीरियसली लिया और अच्छा टाइम लगाया, लेकिन इस केस को सॉल्व किया। वहीं दोनों कपल अब जेल में है और जो उनका बच्चा है वो वैसे ही अब वो बच्चा भी, उसकी हालत भी सेम उस बच्चे जैसी हो जाएगी जिस बच्चे की इन्होंने हत्या की। अब वो माँ बाप के होते हुए भी अनाथ जैसा ही फील करेगा, क्योंकि जेल में दोनों जन चले गए, अब वो बच्चा अकेले किसके भरोसे जिएगा। तो ये कहानी बड़ी दुखदाई थी, मतलब <clears throat> बहुत ही ट्रेजिडी थी कि अपने नौकर के साथ कोई कैसे ये सब कर सकता है। बाकी आज के लिए धन्यवाद और Crime Tak के साथ बने रहिएगा।